हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक कृतिका भाग एक का अध्याय दो करने वाले हैं, जिसमें एक कहानी दी गई है, mere sang ki auraten. और ये कहानी जो है वह लिखी गई है लेखिका mridula garg के द्वारा। और बच्चों, ये कहानी उनके जीवन पर आधारित है। कहानी बहुत ही मज़ेदार है। यदि आपने कहानी का फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पार्ट नहीं देखा है तो सबसे पहले बच्चों आप कहानी का फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पार्ट देखें, तभी यह कहानी आपको अच्छे से समझ आएगी। तो चलिए आज हम आगे की कहानी सुनेंगे। आगे की कहानी सुनने से पहले थोड़ा बहुत हम पीछे की कहानी के बारे में भी आपको बता दें कि पीछे कहानी में क्या था। तो देखिए कि लेखिका अपनी नानी के बारे में बताती हैं, कहती हैं कि वह बहुत ही खुले विचारों वाली थी। उन्होंने अपनी एकलौती बेटी का विवाह एक स्वतंत्रता सेनानी से करवाया। उसके बाद वह अपनी परदादी की बात करती हैं, अपनी दादी की बात करती हैं और कहती हैं कि उनके विचार भी उस समय बहुत ही स्वतंत्र थे। उनकी परदादी चाहती थी कि उनकी माँ की पहली संतान लड़की हो और लेखिका कहती हैं कि दादी की इस इच्छा को भगवान ने बखूबी निभाया और उनकी कितनी बहनें हुई? पांच बहनें हुई और एक भाई हुआ। और पांच बहनों में लेखिका चार बहनें लेखन कार्य करती थी और एक बहन जो थी वह लेखन कार्य नहीं करती थी और साथ ही उनका जो भाई था राजीव, वह भी लेखन कार्य में जुड़ गया था। तो चलिए अब देखते हैं कहानी में आगे क्या है। हम चार लिखते हैं और तमाम खानदान हमें पढ़ता है। मेरी ससुराल में मुझे कोई नहीं पढ़ता। इस तथ्य को हजम करने में मुझे काफ़ी वक्त लगा। फिर उसके फ़ायदे भी नज़र आने लगे। कम से कम घर के भीतर तो मुझे हिंदी आलोचना बुद्धि से दो चार नहीं होना पड़ता। अब देखिए लेखिका कहती हैं कि हम चार लिखते हैं और पूरा खानदान यानी जितने भी हमारे रिश्तेदार हैं, परिवारजन हैं, सभी उसे पढ़ते हैं। और लेखिका को इस बात का भी तकलीफ़ है कि उसके ससुराल वाले उन्हें नहीं पढ़ते। तो वक्त के साथ साथ उन्हें यह भी पता चलने लगा कि इसके तो बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। उन्हें हिंदी आलोचना बुद्धि से दो चार नहीं होना पड़ता है। आगे कहती हैं, खैर मैं अपनी नहीं उन और देवियों की बात कहना चाहती हूँ जो परदादी की मन्नत के नतीजतन धरती पर आई और लेखक नहीं बनी। जो बनी उन्हें सांस लेने की ज़रूरत कुछ ज़्यादा हो, समझ में आता है।
जैसा मेरे पिताजी ने एक बार मंजुल से कहा था, कोई दम नहीं घुटता, सांस लेने की ज़रूरत ही ज़्यादा है। पर यहाँ तो हम शेर तो गैर लेखिका बहनें सवा शेर थी। चौथे नंबर वाली रेनू का आलम यह था कि गर्मी की दोपहरी में स्कूल से वापसी पर जब गाड़ी उसे और उससे छोटी बहन अचला को बस अड्डे से लेने जाती तो रेनू उसमें बैठने से इनकार कर देती। उसका कहना था कि यूँ थोड़ा सा रास्ता गाड़ी में बैठकर तय करना सामंत शाही का प्रतीक था। अब यहाँ लेखिका और देवियों अपनी बहनों की बात कर रही हैं और कहती हैं कि लेखन कार्य में उनकी जो ये बहनें हैं वह उनसे भी आगे हैं। आगे वह अपनी छोटी बहन रेनू और अचला के बारे में बात करती हैं कि जब रेनू और अचला स्कूल जाते थे तो बस अड्डे से लेने के लिए गाड़ी भेजा जाता था घर से, लेकिन रेनू उसमें बैठ कर के नहीं आती थी। उसे लगता था कि यह सामंत शाही है, वह पैदल ही आती थी। आगे देखिए, और लेखिका कहती हैं कि जो शायद था, पर साथ ही पिता के अतिरिक्त लाड़ का भी और रसोइयों को खाना खिलाकर जल्दी फौरिक करने की लाचारी का भी। फौरिक शब्द का अर्थ होता है बच्चों अवकाश प्राप्त करना, यानी छुट्टी देना। जैसा कि रेनू मानती थी कि जो गाड़ी उन्हें लेने जाती थी वह किसका प्रतीक था? सामंत शाही का। लेकिन उसके पिता उससे बहुत प्यार करते थे। लाड़ करना यानी कि प्यार करना, तो बहुत ज़्यादा वह उसे प्यार करते थे और वो गाड़ी इसलिए भेजा करते थे ताकि बच्चे जल्दी घर पे आ जाएं और रसोइयों के रहते ही वह खाना पीना खा सके। माँ तो सब चीज़ों से उदासीन रहती थी, पर पिता काफ़ी कुढ़ते भुनते जब देखते कि अचला गाड़ी में बैठी चली आ रही है और रेनू पीछे पीछे पसीने से तरबतर, खरामा खरामा। बचपन में एक बार चुनौती दिए जाने पर उसने जनरल थिमैया को पत्र लिखकर उनका चित्र मंगवा लिया था। खरामा खरामा शब्द का अर्थ होता है बच्चों मस्ती में धीरे धीरे वह गाड़ी के पीछे पीछे चलती आ रही थी। अब देखिए, बचपन में उसे एक चुनौती दी गई थी और उसने उस चुनौती को स्वीकार भी किया था। वह चुनौती था जनरल थिमैया का चित्र मंगवाना, और उसने पत्र भेज करके उनका एक चित्र भी मंगवाया था जो एक मोटरसाइकिल सवार जवान आकर उसके हाथ में दे गया था। पड़ोस में उसका रुतबा काफ़ी बढ़ गया था। गाड़ी में बैठने के साथ उसे इम्तिहान देने से भी परहेज था, यानी वह इम्तिहान भी नहीं देना चाहती थी।
स्कूल तो जैसे तैसे पास कर लिया, पर जब बीए का इम्तिहान देने की बारी आई तो वह अड़ गई। पहले मुझे समझाओ कि बीए करना क्यों ज़रूरी है, तब मैं इम्तिहान दूंगी। अगर मुझे यकीन आ गया कि हाँ कोई फ़ायदा है, वरना नहीं। हमने तरह तरह के तर्क दिए। माँ ने कहा पिताजी से पूछो। अब देखिए, जैसे उसे गाड़ी पर बैठना पसंद नहीं था, वैसे ही उसे पढ़ाई लिखाई भी पसंद नहीं था। ऐसा लेखिका किसके बारे में कहती हैं? अपने चौथे नंबर की बहन रेनू के बारे में कहती हैं कि जब बीए के इम्तिहान की बारी आई तो वह अड़ गई कि नहीं भाई, मैं तो इम्तिहान नहीं दूंगी, और दूंगी, अगर मैं दूंगी तो सबसे पहले मुझे यह बताओ कि इसका कोई फ़ायदा है या नहीं। तो देखिए, घर में सभी उसे अपने अपने हिसाब से समझाने लगे, अपना अपना तर्क देने लगे कि दे बीए करने से क्या होता है। लेकिन रेनू की माँ ने उसे क्या कहा कि पिताजी से पूछो, वही बताएंगे कि बीए करने के क्या फ़ायदे हैं। अब आगे देखिए कि पिताजी कैसे उसे समझाते हैं कि बीए करने के क्या फ़ायदे हैं। पिताजी ने कहा, नौकरी कर पाओगी, शादी कर पाओगी, लोग इज्जत से देखेंगे, वगैरह वगैरह। अब पिताजी ने इतने सारे तर्क दे दिए कि रेनू, अगर तुम बीए करती हो तो तुम्हें नौकरी आसानी से मिल जाएगी, तुम्हारी शादी अच्छे परिवार में होगी और लोग तुम्हें इज्जत देंगे। कोई तर्क विश्वसनीय नहीं लगा, न रेनू को न खुद उन्हें, खुद उन्हें यानी पिताजी को भी नहीं लगा। आखिर उन्होंने उसी कुतर्क का सहारा लिया जो युगों से माँ बाप के काम आता रहा है। हम सभी जानते हैं बच्चों, माँ बाप के काम कौन सा कुतर्क आता है, तो लास्ट में माँ बाप यही कहते हैं कि जो मैं कहता हूँ वैसा करो, और वैसा हमें करना पड़ता है। आगे कहते हैं, कहा बीए करो क्योंकि मैं कह रहा हूँ करो। कौन कहते हैं? पिताजी। रेनू ने बीए कर तो लिया, पर सिर्फ पिता की खुशी के लिए, यानी पास होने लायक नंबर लाकर। सच बोलने में वह माँ से भी दो कदम आगे थी। अब mridula garg कहती हैं कि उनकी माँ का जो स्वभाव था वह कैसा था? वह सदाचारी थी, और जो रेनू थी वह माँ से भी दो कदम आगे थी। माँ तो सच बोलती ही थी, रेनू सच बोलती थी। गनीमत यह है कि आधा समय उसके सच सुनकर लोग सोचते हैं वह मजाक कर रही होगी, इसीलिए बिना मेहनत वह लोगों को हंसाए रख लेती थी। आज भी उसे कोई इत्र भेंट करता है तो वह कहती है, नहीं चाहिए, मैं तो नहाती हूँ। इस तरह से वह बोला करती थी। अब लेखिका तीसरे नंबर की बहन के बारे में बताती हैं कि तीसरे नंबर पर कौन सी बहन थी? चित्रा।
वह college पढ़ने तो जाती थी, पर खुद पढ़ने से ज़्यादा दिलचस्पी औरों को पढ़ाने में रखती थी। इसीलिए इम्तिहान में उसके अंक कम और उसके शागिर्दों के ज़्यादा आते थे। पर अपने यहाँ सब चलता था। उसकी शादी का वक्त आया तो उसने एक नज़र में लड़का पसंद करके ऐलान कर दिया कि शादी करेगी तो उसी से। अब देखिए किसकी बात हो रही है, तो लेखिका के तीसरे नंबर की बहन चित्रा की। लेखिका कहती हैं कि चित्रा पढ़ने में अच्छी थी, लेकिन वह स्वयं से ज़्यादा दूसरों को पढ़ाने में दिलचस्पी लेती थी, यानी उसे दूसरों को पढ़ाना ज़्यादा पसंद था। तो जब एग्ज़ामिनेशन का टाइम आता तो जिसको वो पढ़ाती थी, शागिर्द यानी स्टूडेंट्स, जिसे वो पढ़ाती थी उसको अधिक नंबर आ जाते थे और खुद उसके नंबर बहुत कम आते थे, सिर्फ पास मार्क्स ही आते थे। अब उसकी शादी की बात कर रही हैं। जब उसे लड़के वाले देखने आए तो एक नज़र में ही चित्रा ने लड़के को पसंद कर लिया और घर में यह ऐलान कर दिया कि वह शादी करेगी तो उसी लड़के से। अब देखिए, मुश्किल यह थी कि हमारे माँ बाप ही नहीं, खुद लड़का भी उसके निर्णय से वाकिफ़ नहीं था। अब कोई नहीं जानता था कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। पर उसका कहना था वह जो सोच लेती है करके रहती है। तो उसकी शादी उसी लड़के से हुई, कोई मुश्किल पेश नहीं आई। आती क्यों? उसने कहा, मैंने पहली मुलाकात में ही उसे बतला दिया था कि मैं जो सोच लेती हूँ होकर रहता है। तो उसने बात आगे खींची ही नहीं, पहली मुलाकात में ही हथियार डाल दिया। यहाँ हथियार कौन डाल रहा है बच्चों? तो वो लड़का जो चित्रा को देखने आया था। जैसा कि चित्रा ने उसे पहले ही डरा दिया था कि मैं जो सोच लेती हूँ वही होता है, तुम चाहे कुछ भी कर लो, होगा वही जो मैंने सोच रखा है। तो लड़का बेचारा पहले ही डर गया। हम में सबसे छोटी बहन अचला काफ़ी दिनों तक कुछ कम खिसकी मालूम पड़ती रही। पिता का कहना मानकर पहले अर्थशास्त्र किया, फिर पत्रकारिता में दाखिला लिया, ढंग से पढ़ाई की, पास हुई, फिर पिता की पसंद से शादी भी कर ली, पर उसके आगे लीक पर नहीं चल पाई। घर बार में मन ज़्यादा रुचा नहीं और मंजुल और मेरी तरह उम्र के तीस बरस पार करते ही लिखने का रोग लगा लिया। अब लेखिका किसकी बात कर रही हैं? तो सबसे छोटी बहन अचला की बात कर रही हैं और कहती हैं कि अचला उन्हें कैसी लगती थी? खिसकी हुई, ऐसा लगता था जैसे दिमाग से थोड़ी पैदल हो।
पिता ने जो जो कहा अचला ने वो सब किया। पहले अर्थशास्त्र किए, फिर पत्रकारिता किया। मतलब ढंग से उसने कोई काम किया ही नहीं। पिता की मर्जी से उसने शादी कर ली और घर बार संभालती रही। आगे कहती हैं कि जब वह मंजुल, जो लेखिका की सबसे बड़ी बहन थी, उनकी और लेखिका की तरह तीस वर्ष पार कर लेने के बाद अचला ने भी क्या करना शुरू कर दिया? लेखन कार्य करने शुरू कर दिया, यानी उन्होंने भी लिखना शुरू कर दिया था। एक बात हम में एक सी रही, घर बार को परंपरागत तरीके से हमने भले न चलाया हो, उसे तोड़ा भी नहीं। शादी एक बार की और उसे कायम रखा। अब यहाँ लेखिका बताती हैं कि एक बात उन सभी बहनों में एक समान थी, घर बार किसी ने सही तरीके से नहीं संभाला था, लेकिन उसे तोड़ा भी नहीं था। एक बार ही शादी हुई और उसे ताउम्र कायम रखा। चाहे तलाक के कगार पर खरी चली हो, पर कगार तोड़ डूबी नहीं। अब कहती हैं कि रिश्ता कहाँ पहुँच गया था? तलाक के कगार तक पहुँच गई थी बात, लेकिन तलाक हुई नहीं। शायद इसलिए कि जैसा मैंने अपने पहले उपन्यास में लिख डाला था, हम सभी विश्वास करती रही होंगी कि मर्द बदलने से कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं होता। घर के भीतर रहते हुए भी अपनी मर्जी से जी लो तो काफ़ी है। ऐसी विचारधारा थी लेखिका की। शादी के बाद मैं बिहार के ऐसे छोटे कस्बे डालमिया नगर में रही, जहाँ मर्द औरतें चाहे पति पत्नी क्यों ना हो, पिक्चर देखने भी जाते तो अलग अलग दरबों में बैठते थे। तो अब लेखिका कहाँ की बात कर रही हैं? बिहार की। बताती हैं कि जब वह बिहार के एक छोटे कस्बे में रहने गई थी तो वहाँ उन्होंने क्या देखा कि पति पत्नी भी जब सिनेमा हॉल में पिक्चर देखने जाते थे तो अलग अलग बैठते थे, साथ नहीं बैठते थे। मैं दिल्ली से कॉलेज की नौकरी छोड़कर वहाँ पहुँची थी और नाटकों में अभिनय करने की शौकीन रही थी। तो बच्चों, लेखिका कहाँ काम करती थी? दिल्ली कॉलेज में। दिल्ली कॉलेज में वह अध्यापन का कार्य करती थी, लेकिन उसे छोड़कर वह नाटकों में अभिनय करना पसंद करती थी। तो उसे छोड़कर के उन्होंने क्या चुना? नाटकों में अभिनय करना। मैंने उनके चलन से हार नहीं माना। साल भर के भीतर उन्हीं शादीशुदा औरतों को पराए मर्दों के साथ नाटक करने के लिए मना लिया।
अगले चार साल तक हमने कई नाटक किए। अकाल राहत कोष के लिए उन्हीं के माध्यम से पैसा भी इकट्ठा किया। तो देखिए, बात कब की हो रही है? जब अकाल पड़ गया था। तो लेखिका कहती हैं कि बिहार में पति पत्नी भी पिक्चर देखने जाते थे तो साथ नहीं बैठते थे। उन जगह पर उन्होंने कई औरतें और कई पुरुषों को साथ मिला करके नाटक तैयार किया और उससे जो पैसे कमाती थी या इकट्ठा हुआ था उसे वह कहाँ लगाए, उसे उन्होंने अकाल राहत कोष में लगाया। आगे कहती हैं कि वहाँ से निकली तो कर्नाटक के और छोटे कस्बे बागलकोट में पहुँच गई। अब बिहार से निकली तो वो कहाँ पहुँच गई? कर्नाटक के एक छोटे से कस्बे बागलकोट में पहुँच गई। तब तक मेरे दो बच्चे हो चुके थे जो स्कूल जाने लायक उम्र पर पहुँच रहे थे, पर वहाँ कोई ढंग का स्कूल नहीं था। तो देखिए, कर्नाटक में जब पहुँची तो उनके दो बच्चे किस लायक हो गए थे? स्कूल जाने लायक हो गए थे, लेकिन वहाँ पर कोई ढंग का स्कूल नहीं था। अब देखते हैं कि उन्होंने कहाँ उसका दाखिला करवाया। लोगों की राय पर मैंने पास के कैथोलिक बिशप में दरख्वास्त की कि उनका मिशन वहाँ के सीमेंट कारखाने की आर्थिक मदद से हमारे कस्बे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे। पहले उन्होंने कहा, चूँकि उस प्रदेश में क्रिश्चियन जनसंख्या कम थी, इसीलिए वे वहाँ स्कूल खोलने में असमर्थ थे। मैंने गैर क्रिश्चियन बच्चों को भी शिक्षा पाने के लायक सिद्ध करते हुए अपना इसरार जारी रखा। अब देखिए, उनके बच्चे भी स्कूल जाने लायक हो गए थे तो उन्होंने लोगों से राय मशवरा किया और कहाँ गई? कैथोलिक बिशप इनके पास गई और इन इनसे उन्होंने दरख्वास्त किया कि वह कस्बे में एक छोटा सा प्राइमरी स्कूल खोल दें। लेकिन उन्होंने यह कहते हुए मना कर दिया था कि वहाँ पर क्रिश्चियन की जनसंख्या कम है, यानी क्रिश्चियन लोग कम है, तो इसीलिए वह नहीं खोलेंगे। तो लेखिका ने उन्हें समझाया कि ज़रूरी नहीं है कि क्रिश्चियन बच्चे ही क्रिश्चियन स्कूलों में पढ़ने लायक हैं, आप ऐसा करें कि उसमें सभी बच्चों को पढ़ाएं। और वह अपने इस बात पर डटी रही। देखिए, तब उन्होंने कहा, हम कोशिश कर सकते हैं, बशर्ते आप हमें यकीन दिलाएं कि वह स्कूल अगले सौ वर्षों तक चलता रहेगा। अब लेखिका की बात को सुनकर के कैथोलिक बिशप जो थे वह मान गए कि ठीक है, हम स्कूल खोल देते हैं, लेकिन आपको यह वादा करना होगा कि वह स्कूल सौ वर्षों तक चलता रहेगा।
अब इस बात पर लेखिका को गुस्सा आ गया। मैंने कहा, स्कूल को छोड़िए, किसी के भी बारे में यकीन नहीं दिलाया जा सकता कि वह अगले सौ बरस तक चलेगा। वे भी गुस्सा खा गए, बोले, खुदा का लाख शुक्र है, बच्चों के ना पढ़ पाने की समस्या आपकी है, मेरी नहीं। कहती, ठीक है भाई, जब आप हमारी बात को मान ही नहीं रहे तो फिर हम स्कूल क्यों खोलें? बच्चा पढ़े या ना पढ़े वो तो आपकी समस्या है। बात कड़वी थी पर सौ फीसदी सच। बात कड़वी थी यानी जो बात उन्होंने कहा वो बिल्कुल सच था, क्योंकि बच्चे को पढ़ाने की समस्या लेखिका को थी, ना कि उन्हें। तो इसलिए कहते हैं कि उनकी जो बात थी वह कड़वी थी, लेकिन सौ फीसदी सच थी। सच के आगे सिर झुकाने की हमारी बचपन से आदत थी। सो मैंने तय किया कि मैं खुद अंग्रेजी, हिंदी, कन्नड़ तीन भाषाएं पढ़ाने वाला प्राइमरी स्कूल वहाँ खोलूंगी और कर्नाटक सरकार से उसे मान्यता भी दिलवाऊंगी। तो देखिए बच्चों, लेखिका ने यह ठान लिया कि अब वहाँ एक प्राइमरी स्कूल वह खोल के रहेंगी और वह वहाँ तीन भाषाएं पढ़ाएंगी, कौन-कौन? अंग्रेजी, हिंदी और कन्नड़, और साथ ही उस स्कूल को कर्नाटक सरकार से मान्यता भी दिलवाएंगी। आगे कहती हैं, वहाँ के अनेक मेहनती और खिसके लोगों की मदद से यह व्रत पूरा हुआ। खिसके तो समझते ही आप लोग, जो थोड़े पागल टाइप से होते हैं या ज़्यादा ओवर स्मार्ट होते हैं, उनके बारे में कह रही हैं कि उनकी मदद से वह स्कूल वहाँ पर खुला। मेरे बच्चे तथा अन्य अफसरों के बच्चे उसी स्कूल में पढ़े। बाद में अलग-अलग शहरों के अलग-अलग ख्यात स्कूलों में दाखिला भी पा गए। अब कहते हैं प्राइमरी में तो वो सब बच्चे वहीं पढ़े थे, लेकिन जैसे जैसे वक्त बीतता गया सब अलग-अलग शहरों में अलग-अलग स्कूलों में पढ़ने चले गए। ऐसे अनेक मौके आए जब मैंने अपने जिद्दीपन के नमूने पेश किए, पर सबसे ज़्यादा उसने मंच पाया मेरे लेखन में, जो शुरू से अब तक लीक से खिसका। अपनी राह खुद तलाशता रहा, पर सब कुछ कर लेने पर मैं अपनी छोटी बहन रेनू के मुकाबले नहीं पहुंच सकी। अब देखिए, लेखिका कहती हैं कि उन्होंने वह सारे काम किए जो उनका मन चाहता था, जो वह करना चाहती थी, और सभी चीज़ लीक से बिल्कुल हट करके थी। जैसा किसी ने नहीं किया वैसा लेखिका ने किया। और कहती हैं कि चलो लेखन कार्य में मैं अपना लेखन कार्य करती रही, लेकिन फिर भी मैं अपनी छोटी बहन रेनू का मुकाबला नहीं कर पाई। यानी जितना बेहतर और अच्छा वह लिख सकती है, उतना बेहतर और अच्छा मैं भी नहीं लिख पाई।
1950 के अंतिम दौर में एक रात दिल्ली में एक साथ नौ इंच बारिश हो गई, यानी काफ़ी बारिश हुई। दिल्ली की खासियत यह रही है कि थोड़ा पानी बरसते ही वहाँ के नाले पर नालों में बाढ़ आ जाती है, यानी थोड़ा ही बारिश होता है और सभी जगह नदियाँ ही नदियाँ नज़र आती हैं। खैर, अब ऐसी स्थिति नहीं है दिल्ली में, लेकिन उतनी बेहतर भी नहीं है बच्चों। बारिश के समय में अभी भी बहुत जगह ऐसे हैं दिल्ली में जहाँ पानी जो है वह भर जाता है। पुलों के नीचे पानी भर जाता है और तमाम यातायात ठप हो जाते हैं। अभी भी ऐसा होता है बच्चों, पुलों के नीचे पानी भर जाता है। तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि क्या बारिश के दिनों में दिल्ली की कैसी स्थिति होती है, आपको कैसा लगता है। आगे कहती हैं, इस कयामती बारिश के बाद तो सरकारी दफ्तरों के पहले तल्लों से फाइलें पानी में तैर आई थी। अगली सुबह किसी तरह का कोई वाहन सड़क पर नहीं निकला था, क्योंकि चारों तरफ पानी भरा हुआ था तो वाहन कैसे चलता। तो इसलिए लेखिका कहती हैं कि वाहनें जो थी वह बंद थी। जाहिर है कि रेनू के स्कूल की बस भी उसे लेने नहीं आई। रेनू ने कहा, कोई बात नहीं, मैं पैदल चली जाऊंगी। सबने समझाया, स्कूल बंद होगा, मत जाओ। उसने कहा, आपको कैसे पता? इस सवाल का माकूल जवाब किसी के पास नहीं था। अब रेनू तो स्कूल जाने के लिए तैयार थी उतनी बारिश में भी, तो सब कहते हैं कि मत जाओ, तो कहती क्यों ना जाऊं। अब इस बात का तो जवाब किसी के पास नहीं था। हमारे यहाँ फ़ोन ज़रूर लगा हुआ था, स्कूल में भी रहा होगा, पर बारिश के चलते वह ठप पड़ा हुआ था। यानी जब बारिश होती थी तो सारी चीज़ें ठप पड़ जाती थी, तो फ़ोन भी क्या था, बंद था। तो रेनू अकेली पैदल स्कूल चल दी। गनीमत यह थी कि बारिश एक मुश्त बरस लेने के बाद थम गई। एक मुश्त कहने का क्या अर्थ है बच्चों? लगातार कई घंटों तक बरसने के बाद बंद हो गई थी, तो इसे हम कहते हैं एक मुश्त बरस लेना। सड़कों पर पानी था पर और बरस नहीं रहा था, तो रेनू दो मील पैदल चलकर स्कूल पहुंची। जैसा हमने कहा था वह बंद था। क्या बंद था? स्कूल। अब घर वालों ने तो पहले ही कहा था कि स्कूल मत जाओ, स्कूल बंद होगा, लेकिन रेनू उनकी बात मानी नहीं। उसने कहा कि नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, तुम कैसे कह सकते हो कि बंद है। तो जैसे वह स्कूल पहुंची, स्कूल बंद था। चौकीदार रेनू को देखकर दंग रह गया।
पर रेनू को कोई मलाल नहीं था। वह वापस दो मील चलकर घर वापस पहुंची। सबने कहा, हमने पहले ही कहा था ना, स्कूल बंद है, फिर क्यों गई थी? उसने कहा, स्कूल बंद था तो मैं वापस आ गई। इसमें आपका कहना कहाँ से आ गया? सोचती हूँ कैसे रोमांच का अनुभव हुआ होगा उसे उस दिन। जगह जगह पानी से लब लब करते सुनसान शहर में निचाट अकेले अपनी धुन में मंजिल की तरफ चलते चले जाना, सच अकेलेपन का मज़ा ही कुछ और है। तो बच्चों, आखिर में लेखिका बताती हैं कि अकेलेपन का अपना एक अलग ही मज़ा होता है। जैसे उनकी बहन रेनू अकेले अपनी धुन में स्कूल गई, स्कूल बंद था, वो वहाँ से वापस आई और तब भी वह प्रसन्न थी। तो इसीलिए कहती हैं कि अकेलेपन का मज़ा जो है वह कुछ और ही होता है, यानी सबसे अलग। तो ये कहानी आपको कैसी लगी बच्चों, कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और बच्चों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के वीडियोस आपको मिलते रहें। मिलते हैं आपसे कहानी के प्रश्न अभ्यास के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।